गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप सभी विद्यार्थियों का मैं EAD online classes पर आपका स्वागत करता हूं। आप सभी विद्यार्थियों का करंट अफेयर क्लास में। करंट अफेयर क्लास में बच्चे आप लोगों को बताया कि सामने हमारे काफी सारे एग्जाम की डेट आ चुकी है, तो यहाँ पर एग्जाम डेट को देखते हुए आप लोगों को यहाँ पर स्टार्टिंग में जो 20 से 22 क्वेश्चन आप लोगों को नए के साथ साथ आप लोगों को रिवीजन भी कराया जाएगा, ठीक है ना। तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ कि जहां आप लोग मैराथन लगाते हो वहां डेली आप लोगों का अगर 20 से 22 क्वेश्चन डेली रिविजन हो रहे हैं तो आपका मैराथन वैसे में कवर हो जाएगा, ठीक है। तो चलेगा आज के पहले चलेगा, ठीक है। तो जल्दी से सभी विद्यार्थी पहले तो क्लास को शेयर कीजिएगा उन सभी ग्रुपों में जिन ग्रुपों से आप लोग जुड़े हो, ठीक है। चलिए आज के लिए पहले सवाल की ओर बढ़ेंगे हम लोग। यहाँ पर देखिएगा, which nation is the hosting आपका multinational exercise desert flag. Which nation is the hosting the multinational exercise desert flag. बहुराष्ट्रीय अभ्यास जो डेजर्ट फ्लैग की मेजबानी कौन सा राष्ट्र कर रहा है? तो यहाँ पर कौन कर रहा है आपका, इसे कर रहा है आपका, कौन कर रहा है यहाँ पर समझो तो संयुक्त अरब अमीरात यूएई की यहाँ पर बात की जा रही है। किसकी बात की जा रही है? संयुक्त अरब अमीरात की। यहाँ पर देखिएगा एक्सरसाइज जो डेजर्ट फ्लैग है इसे यूएई यहाँ पर होस्ट कर रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे हम लोग यहाँ पर संयुक्त अरब अमीरात बहुराष्ट्रीय अभ्यास डेजर्ट फ्लैग की मेजबानी कौन करेगा? तो याद रखिएगा संयुक्त अरब अमीरात कर रहा है, जिसमें कौन कौन आपके अमेरिका, फ्रांस, दक्षिण कोरिया, यूएई, सऊदी अरब और बहरीन सहित 10 देश शामिल होंगे। भारतीय वायुसेना का यहाँ पर कौन, सुखोई 30 एम के आई, ठीक है, सेना, और यहाँ पर सी सेवनटीन भी अभ्यास में शामिल होंगे। देखिए यहाँ पर समझो आपका, तो डेजर्ट फ्लैग में 10 देश शामिल हो रहे हैं, जिसमें यूएई यानी कि यूएसए आपका, अमेरिका है, फ्रांस है, दक्षिण कोरिया है, यूएई आपका, संयुक्त अरब अमीरात है, यहाँ पर सऊदी अरब है आपका, बहरीन है। टोटल 10 देश इसमें भाग ले रहे हैं। और भारतीय वायुसेना का सुखोई एम के वन, समझो एम के वन बच्चे आपका याद रखिएगा, एम के आई याद रखे, सुखोई बच्चे यहाँ पर, ठीक है ना, सुखोई 30 आपका एम के आई फाइटर एंड कौन से दो यहाँ पर सी सेवनटीन ग्लोबमास्टर भी इसमें भाग ले रहे हैं, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे, देखिएगा फरवरी के लिए किस भारतीय क्रिकेटर को ICC men's player of the month पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया? जनवरी में ऋषभ पंत का नाम था, फरवरी में किसका नाम आ गया यहाँ पर? Which Indian cricketer has been nominated for ICC men's player of the month award for February? तो इसमें किसका नाम आएगा? आर अश्विन का नाम यहाँ पर देखने को मिलेगा। किसका नाम?
तो हमें यहाँ पर आर अश्विन का नाम देखने को मिलेगा। ए बिल्कुल सही आंसर होगा आपका। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये सवाल आपका महत्वपूर्ण बन जाता है। नेक्स्ट देखेगा, अगले देखेगा, भारतीय ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के पुरुष खिलाड़ियों के प्लेयर ऑफ द मंथ पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया फरवरी मंथ के लिए। इंग्लैंड के कप्तान जो रूट और वेस्टइंडीज के ऑलराउंडर कौन है पर यहाँ पर समझो काइल मेयर भी, यानी तीन लोगों का नाम नॉमिनेट होता है। जनवरी में आपने ऋषभ पंत का नाम सुना था, ठीक है ना। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे देखिएगा, किस बैंक ने भारत सरकार के कोविड 19 टीकाकरण अभियान का समर्थन करने के लिए 11 करोड़ रुपए का भुगतान किया है? Which bank has, बच्चे यहाँ पर देखिएगा, which bank has committed 11 crore to which support the Indian government COVID-19 vaccine drive, यानी कि किसने अगर आपका Reserve Bank of India, PNB, State Bank of India या केनरा बैंक। तो हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं आपका कौन सी बैंक की बात की जा रही है यहाँ पर देखिएगा, State Bank of India. State Bank of India ने प्रधानमंत्री केयर फंड में ग्यारह हजार समझ सॉरी ग्यारह करोड़ रुपए का योगदान करने का फैसला लिया है, ठीक है। कोविड 19 जो वैक्सीनेशन के लिए प्रधानमंत्री केयर फंड के में समझो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा कितना आपका, तो 11 करोड़ रुपए की बात की जा रही है। तो जो लास्ट में सवाल था हमारा उसका राइट आंसर क्या बनेगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। यहां पर आंसर करेगा आपका सी। नेक्स्ट देखेगा, आपको याद होगा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया 1921 में स्टैब्लिश होता है। कब होता है आपका? 1921 में स्टैब्लिश होता है। स्टेट यहां पर देखिए इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया 1921 में बनता है। और इसके साथ साथ क्या याद रखना आपको, जो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है उसमें सबसे महत्वपूर्ण याद रखिएगा, क्या याद रखना है आप लोगों को, इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 1955 में, यानी कि एसबीआई जो बना आपका कब बना? 1955 में। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष होता है? तो 1955 में होता है। और 1921 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से तीन बैंकों को मिलाया गया और 1955 में उसका राष्ट्रीयकरण किया जाता है और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बन जाता है। आपसे एग्जामिनर पूछते हैं भारत में डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए योनो ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो योनो ऐप अपना किसके द्वारा? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए, जिसमें स्वप्न बर्मन को ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर चुना गया, ठीक है। Good morning, good morning all dear student, good morning. आप सभी विद्यार्थी बच्चे एक नई एनर्जी के साथ यहां पर।
चलिएगा, ठीक है ना, बहुत बढ़िया सभी विद्यार्थी, स्वागत है आप सभी का। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। देखिएगा आपने, आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिएगा घरों की पहचान, घरों की पहचान, घरों की यानी कि हमारे यहाँ पर अपने उत्तराखंड और उत्तराखंड के अंदर जो दो क्षेत्र है आपका गढ़वाल और कुमाऊं में, ठीक है। तो घर को मतलब यहाँ पर बच्चों घरों की और चेलिक के नाम, समझ चेलिक मतलब यहाँ पर बेटी को, समझ कुमाऊनी भाषा में चेलिक कहते हैं, और अपना जिस क्षेत्र से मैं आता हूँ गढ़वाल क्षेत्र से, वहां पर नौनी कहा जाता है। समझो लड़कों को बच्चों वहां पर नौना और लड़की को नौनी कहा जाता है, ठीक है। तो चेली और चेल करके आता है, चेली और चेल यानी कि चेली लड़की को कहा जाता है और चेल बच्चा आपका कुमाऊनी भाषा में लड़के को कहा जाता है, ठीक है। तो उसी आधार पर आपका क्या कहा गया, घरों की पहचान चेलिक के नाम, यानी कि बेटी का नाम घर की पहचान, ठीक है। ये योजना शुरू की गई आपका उत्तराखंड के सीएम के द्वारा, कहां पर, नैनीताल के अंदर। उत्तराखंड के सीएम के द्वारा बच्चे कहां पर, ये नैनीताल के अंदर किया गया, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा उत्तराखंड भी दो, समझ जैसे दो जोन में बटा हुआ, दो मंडल में बटा हुआ आपका, एक गढ़वाल मंडल एक कुमाऊं मंडल, समझो इस तरह से आपका चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग यहाँ पर आगे देखेगा उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी के द्वारा शनिवार को नैनीताल में बयालीस करोड़ रुपए की क्या की आपकी लागत की एक योजना शुरू की गई, जहां पर क्या कहा गया आपका घरों का नाम चेली के नाम करके, ठीक है ना, यानी कि आपका समझो बेटी के नाम पर एक घर पहचान होगी घर की, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। इस योजना का उद्देश्य क्या है कि बच्चा जो घर की प्रॉपर्टी है उसमें अब क्या किया जाएगा, भारत सरकार के द्वारा, उत्तराखंड सरकार के द्वारा क्या कहा गया आपका कि दोनों का हिस्सा होगा, मतलब दोनों के नाम से होगा। अभी तक क्या होता था, घर का मुखिया जेंट्स होता था, लेकिन अब दोनों के नाम पर यहाँ पर कुछ इस तरह की योजनाएं लाई जा रही, जिसके लिए आपका जो भी जारी हो चुका है। अंतरराष्ट्रीय योग महोत्सव किस शहर में आयोजित किया जाएगा? अंतरराष्ट्रीय योग महोत्सव जो आपका कहां पर, बिल्कुल साधुओं की नगरी ऋषिकेश, देखिएगा साधुओं की नगरी कहा जाता है आपका ऋषिकेश को, और इसे भारत की योगा कैपिटल, भारत ही नहीं विश्व की योगा कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। समझ जैसे भी ध्यान दीजिएगा, हाँ बिल्कुल देखिएगा आपका चलेगा, ठीक है ना, तो याद रखिएगा आपका। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल देखिए, अंतरराष्ट्रीय योग महोत्सव का उद्घाटन उत्तराखंड के कृषि मंत्री सुबोध उनियाल जी के द्वारा किया गया, कहां पर, ऋषिकेश में। ऋषिकेश को आपका इन समझो अंतरराष्ट्रीय लेवल पर किस नाम से जानते हैं आप लोग, योगा कैपिटल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना, योगा कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है आपका, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। 78वें गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2021 के लिए किस अभिनेता को, मोशन पिक्चर ड्रामा के लिए एक अभिनेता, समझो मेल फीमेल समझो कैटेगरी के लिए सबसे जो आपका सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से प्रदान किया गया यहाँ पर, तो किसे दिया गया आपका? बिल्कुल चैडविक बोसमैन को दिया गया आपका। चैडविक बोसमैन को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया, ठीक है। याद रखिएगा best performance by the actor male category में मोशन पिक्चर ड्रामा अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो ये किसे सम्मानित किया गया आपका? ये सम्मानित किया गया, ठीक है ना। यहाँ पर याद रखिएगा, समझो यहाँ पर क्या दिया गया, मैं रहनी बच्चे आपका रहनी आपका ब्लैक बॉटम के लिए उन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। किसे? तो याद रखिए चैडविक मोशन को, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। किस देश ने पहला आर्कटिक बच्चे आपका निगरानी उपग्रह यानी आर्टिका जो एम लॉन्च किया है? तो ये तो मैं आपको पहली बार कई बार बता चुका था आपको 2019-20 के अंदर कि ये आपका लॉन्च करने वाला है, और जो लॉन्च किया जा चुका है किसके द्वारा आपका? रसिया के द्वारा। किसके द्वारा? रूस के द्वारा, ठीक है। रसिया से जुड़े हुए सवाल अगर जो मुझे अब तक एग्जाम में देखने को मिले, चलो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूं कौन कौन से एक सवाल है जो एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलिए देखते हैं आप लोगों को कौन कौन सी चीजें याद है। रसिया, सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा आपको, रसिया आपका वर्ल्ड का सबसे बड़ी कंट्री है एरिया के अकॉर्डिंग, जिसे जिसका आधा हिस्सा यूरोप कॉन्टिनेंट में और आधा हिस्सा कहां पर अपना एशिया महाद्वीप पे। तो वो कौन सी रेंज है आपकी? यूराल रेंज। आपसे एग्जामिनर ने पूछा यूराल बच्चे आपका क्या आएगी? पर्वतमाला आएगी, ठीक है ना। यूराल पर्वतमाला रसिया को दो भाग में डिवाइड करता है, रूस को दो भागों में बांटता है कौन सा? यूराल पर्वतमाला। उसके बाद दूसरा सवाल देखिएगा आपका, दूसरा सवाल क्या पूछा आपसे? दूसरा पूछ लेगा यहां की पार्लियामेंट को किस नाम से जानते हैं? तो ड्यूमा के नाम से जाना जाता है। ये क्या बचे आपकी पार्लियामेंट का नाम है। यहां की करेंसी क्या है? तो आपको याद रखना है रूबल रसिया की क्या हो गई? करेंसी हो गई। वर्ल्ड की सबसे डीपेस्ट लेक, विश्व की सबसे गहरी झील, जिसे क्या कहते हैं आपका? बिल्कुल बेकॉल लेक या बेकाल झील, ठीक है। ये वर्ल्ड की क्या है बच्चे आपका सबसे गहरी लेक है, कौन सी? बेकाल झील। लिखते रहेगा, समझो रसिया के अंदर आपको ये चीजें एग्जाम में पूछी जा चुकी है। और आपको पता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो मूल कर्तव्य हैं वो हमने कहां से एडॉप्ट किए? फंडामेंटल ड्यूटीज यहीं से हमने एडॉप्ट किए। तो इतनी चीजें तो याद है आपको, रसिया से जुड़ी हुई इतनी चीजें याद है ना, ध्यान दीजिएगा। बिल्कुल एरिया के अकॉर्डिंग ये आपकी दोनों जगह बड़ी है आपकी, ठीक है। समझो आपका चाहे हम लोग दो भागों में कहेंगे तब भी आपका बड़ा है, समझो दोनों, समझो दोनों अगर यूरोप में भी कहेंगे आपका, और अगर हम लोग कहते हैं एशिया में भी अगर दो भाग में है तब भी इसका हिस्सा क्या होगा बच्चा, समझ एरिया तब भी एशिया में आप सबसे बड़ी आपकी लार्जेस्ट कंट्री में आएगी, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन क्या दिया गया कि निम्नलिखित में से किसने कंपाला और 2021 में युगांडा अंतरराष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट में पुरुष साइकिल का खिताब जीता है? इनमें से किसके द्वारा जीता गया? तो ये जीता गया हमारा किसके द्वारा? वरुण कपूर। किसके द्वारा बच्चा हमारा? वरुण कपूर के द्वारा। Which among the following won the men single title 2001? Uganda की बात की, Uganda international badminton tournament in Kampala, ठीक है। तो याद रखिएगा किसने जीता आपका, बिल्कुल देखिएगा इस सवाल का सही आंसर क्या आना चाहिए था आपका, ठीक है। तो वरुण कपूर ने जीता आपका, ठीक। अब देखिएगा आप लोगों को युगांडा का नाम अगर पूछा गया या युगांडा से यहां पर क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको बताना चाहूंगा विद्यार्थियों, आपको याद होगा कि विश्व में सबसे लंबी नदी वो कहां से निकलती है? हमारी विक्टोरिया लेक से निकलती है। कहां से निकलती है बच्चा हमारा? विक्टोरिया झील से निकलती है। झील समझो, विक्टोरिया झील से निकलती है आपकी विश्व की सबसे लंबी नदी। मुझे एग्जामिनर ने पूछ लिया, मध्य प्रदेश का एक एग्जाम होता है वहां पे पूछ लिया ये विक्टोरिया लेक कौन से कॉन्टिनेंट में, तो अफ्रीका महाद्वीप में। अफ्रीका महाद्वीप के कौन कौन से देशों के साथ सीमा साझा कर रही है विक्टोरिया झील? तो वहां पर एक कंट्री आती है आपकी कौन सी? तंजानिया। ध्यान दीजिएगा कौन से आ गया आपका? तंजानिया, ठीक है ना, तंजानिया हो गया। इधर से कौन हो गया आपका? केन्या हो गया, और इधर से कौन हो गया आपका? युगांडा हो गया। यानी कि इन तीन देशों के साथ सीमा साझा कर रही है। ध्यान दीजिएगा, ये देखिएगा आपका कौन सा? केन्या, ठीक है ना। और ये सारी की सारी कंट्रियां कहां पर आपकी? अफ्रीका महाद्वीप में। ध्यान दीजिएगा अफ्रीका महाद्वीप में आएगा आपका, ठीक है। ये कहां पर हमारा? अफ्रीका महाद्वीप के अंदर आएगी, ठीक है। विक्टोरिया लेक जो तीन देशों के, अब रीजनिंग पढ़ते तो आप लोग, तो रीजनिंग में भी आता है कई बार ये सवाल, समझो रीजनिंग में भी आपको देखने को मिलेगा तंजानिया, ठीक है ना, याद रखेगा। बिल्कुल देखिएगा यहाँ पर सुनीता यादव बच्चे ने मेंशन करा साथ में गुड मॉर्निंग, मुकेश पासवान बच्चा गुड मॉर्निंग। चलेगा, यहां पर समझ में आ गया। यहां से देखिएगा विश्व की सबसे लंबी नदी निकलती है आपकी, वो नदी कौन सी हमारी? तो यहां पर आपका नाइल रिवर, नील नदी। और कभी कभार एग्जामिनर पूछ लेता है कि ये नील नदी कहां गिरती है, तो ये गिर जाती है हमारी कहां पर? भूमध्य सागर में गिर जाएगी। कहां गिर जाएगी आपका? भूमध्य सागर में गिर जाएगी। ये भी साथ में याद रखना है, नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है, विक्टोरिया लेक से निकलेगी और कहां गिरेगी आपका? भूमध्य सागर में गिरेगी। चलेगा, बहुत बढ़िया, चलिए बहुत बढ़िया सभी विद्यार्थी है। आगे देखिएगा किस फुटबॉल टीम ने आईएसएल लीग फुटबॉल विजेता जो सीट जीता आपका वो किसने जीता? तो मुझे तो पिछले एक दो बार से मुंबई सिटी एफसी दिखता है, ठीक है ना। Which football team has been won ISL Indian Super League football जो विनर था आपका, ठीक है, तो किसने जीता आपका? मुंबई एफसी ने जीता आपका, ठीक है, मुंबई सिटी एफसी के द्वारा जीता गया, ठीक है। मुंबई सिटी एफसी ने 28 फरवरी को 2021 में जो हुआ था उसमें बच्चे आपका क्या हुआ थी, फाइनल जो विनर रही आपकी मुंबई एफसी रही, ठीक। चलेगा नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य जो उत्तराखंड के अंदर है? चलेगा, अब उत्तराखंड के अंदर तो नेशनल पार्क आपने याद कर दिए, जिम कॉर्बेट भारत का सबसे पहला उत्तराखंड में, राजा जी आपने याद कर लिया, आपने नंदा देवी याद कर लिया, वैली ऑफ फ्लावर याद कर लिया, गोविंद कर लिया और गंगोत्री आपने याद कर लिया, ठीक है। अब आप लोगों को मैं कुछ यहां पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी बता देता हूं, समझो उत्तराखंड के अंदर कुछ आप लोगों को वन्य जीव अभ्यारण्य, कौन कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको कहां पर देखेंगे, वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है ना, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो उत्तराखंड के अंदर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपका जो एग्जाम में पूछा जा चुका है उसी की मैं यहां पर बात करूंगा, कौन सा वाला पूछा जा चुका आपको, तो ये पूछा जा चुका आपको कौन सा, अस्कोट, समझो कौन सा बच्चा आपका अस्कोट के बारे में एग्जामिनर पूछा पूछ चुका आपको, अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है, तो ये उत्तराखंड के अंदर है। उसके बाद आपका कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आएगा, बिल्कुल देखेगा नाम से ही पता चल रहा है आपको, ठीक है ना, केदारनाथ बच्चा आपका, ठीक है, केदारनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये भी उत्तराखंड के अंदर आपका। और यहां पर क्या आएगा, विनोग करके आएगा आपका, समझो विनोग माउंटेन, समझो आपका क्या आएगा, माउंटेन क्लेव करके आता है। ये क्या बच्चे आपका एक बर्ड है उसके नाम से बिनोग माउंटेन क्लेव जो आपका, समझो ये भी कहां पर है, उत्तराखंड के अंदर है, ठीक है। तो ये सभी का आप लोगों को देखने को मिलेगा एग्जाम में, ठीक। तो देखिएगा आपका यहाँ पर नंदौर, बिल्कुल नंदौर आपका ये नैनीताल वाले एरिया में आता है आपका नंदौर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी उत्तराखंड के अंदर ही स्थित है। तो ये साथ में याद रखते हुए चलना आपको, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट पढ़ेंगे अगले, देखिएगा यहाँ पर जो जो आपको ऑप्शन में दिख रहा था उन सभी को हम लोग देख लेते हैं। नंदौर उत्तराखंड में आपका, कार्तिकेय घाट बच्चा वन्य जीव अभयारण्य अपने कहां पर है, तब या उत्तर प्रदेश के अंदर, कावेरी कहां पर, तमिलनाडु में, बोरी मध्य प्रदेश में, और बल्लभपुर आपका कहां पर, पश्चिम बंगाल के अंदर। तो जो आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, बहुत सारे विद्यार्थी पूछते हैं कि सर नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में अंतर क्या है, आप क्या अंतर समझते हो? आप सभी विद्यार्थियों से पहले मैं आप सभी से पूछना चाहूंगा कि इन दोनों में आप लोगों को डिफरेंस क्या दिखता है। एक कहता है आपका राष्ट्रीय उद्यान और दूसरे को कहता है आपका वन्यजीव अभयारण्य, तो इन दोनों में अंतर क्या है इसे बताएगा आप लोग सभी।
कमेंट्स करके जरूर बताएगा। जब पहला कमेंट्स मेरे पास पहुंच जाएगा तो मैं उसके बाद आंसर देना शुरू कर लूंगा कि आप लोगों का आंसर, आंसर क्या रहेगा, ठीक है। देखिएगा 10 वर्षों के बाद भारत में किस खेल महासंघ को फिर से भारतीय खेल मंत्रालय के द्वारा आपकी मान्यता दी गई, ठीक है। After 10 year which sports federation of India has been again given the recognise by the Indian sports ministry, ठीक है। दोबारा से शुरू किया गया आपका, तो कौन सी किसकी बात की जा रही है आपका, तो यहां पर मुझे तो याद है आपका क्या आएगा, इस सवाल का आंसर बनेगा आपका gymnastic federation of India. Gymnastic federation of India दोबारा से आपका क्या की गई, रिकॉग्नाइज की गई आपकी इंडियन स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के द्वारा, ठीक है। राहुल कुमार पांडे बच्चा इंडियन मैप वीडियो, मैप के अकॉर्डिंग बच्चे मैंने सारी की सारी आपको पढ़ा तो रखा है आपका यूपी लेखपाल के अंदर, वैसे सारे के सारे मैप के अकॉर्डिंग सारे के स्टेट पढ़ा रखे हैं, ठीक है ना। वाइल्ड लाइफ देखिएगा यहाँ पर खुशबू शौनवीर बच्चे ने बताया कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पर्टिकुलरली एक ही स्पेसीज के लिए जानी होता है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखिएगा जो नेशनल पार्क है ना, आप सीधा सीधा जैसे मैं गिर की बात करता हूं तो आप लोग गिर की पहचान किसके लिए है, एशियाई शेरों के लिए। मैं जिम कॉर्बेट की बात करता हूं आप जानते हो टाइगर के लिए। मैं कान्हा की बात करता हूं आप जानते हो टाइगर के लिए। मैं कहता हूं आपका बोक्सा के लिए, आप कहते हैं सर ये टाइगर के लिए। मैं मानस की बात करता हूं आप कहते हैं एक गेंद वाले, एक सिंग वाले गेंडे के लिए आपका, ठीक है। मैं रन ऑफ कच्छ की बात करता हूं जंगली गधों के लिए जाना जाता है। तो जो नेशनल पार्क है वहां पर हम लोग किसी एक समझो यानी कि आपका स्पेसीज कह सकते हो आप लोग, समझो, ठीक है, यानी कि उसे पहचान आपके एक किसी एक जानवर के लिए आप वहां पर से जान सकते हो। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका सभी को वहां पर संरक्षण दिया जाता है, ठीक है, ये जरूर ध्यान दीजिएगा आपका। बस यही अंतर आपका एरिया में बड़ा छोटा से नहीं होगा आपका। आगे देखिएगा समुद्री भारत शिखर सम्मेलन 2021 के लिए जो भागीदार देश होगा वो कौन सा होगा आपका, तो डेनमार्क होगा आपका। समझ यहाँ पर क्या आएगा, डेनमार्क। अब डेनमार्क मैं एग्जाम में जाऊं तो डेनमार्क से मुझे कौन कौन सा सवाल पूछा जाएगा, देखिएगा आपका, ध्यान दीजिए सभी विद्यार्थियों, वैसे मैंने आपको बना रख, बता रखा है इसके बारे में। डेनमार्क, डेनमार्क से मुझे जो सवाल देखने को मिलेगा वो कौन सा मिलेगा, ठीक है। पहला सवाल, डेनमार्क के बच्चे कैपिटल का नाम क्या है आपका, तो आपने क्या बताया सर इसकी कैपिटल क्या आपकी, कोपेनहेग इसकी क्या हो जाएगी, कैपिटल हो जाएगी, ठीक है ना। वर्ल्ड का सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है, तो आपको क्या आंसर देना है सर, ग्रीनलैंड है। क्या बच्चा आपका, ग्रीनलैंड है। तो इसका डेनमार्क से क्या लेना देना बच्चे आपका, क्योंकि ग्रीनलैंड पर अधिकार किसका है, डेनमार्क का ही है बच्चा आपका, ठीक है ना, डेनमार्क का ही इस पर अधिकार है। इस वजह से पूछा डेनमार्क की जो करेंसी है उसे किस नाम से जानते हैं आप लोग, तो क्रोन के नाम से जानते हैं, याद है ना आप लोगों को, वो बताया था। और साथ ही साथ आपको 2019-20 में भारत और डेनमार्क के बीच में एक समझौता हुआ है, किस क्षेत्र में, ऊर्जा क्षेत्र में, पावर सेक्टर में भारत और डेनमार्क के बीच में क्या होता है आपका, बिल्कुल यहां पर याद रखिएगा समझौता होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले, देखिएगा क्विज में आज कम सवाल है आपके लिए, समझो आज आपका, क्योंकि देखिए मैंने आप लोगों को जुलाई मंथ के लगभग 25 तारीख तक के जितने सवाल थे वो मैं आपको पहले ही करा चुका हूं। आज हम लोग कोशिश करेंगे जो सवाल रह गए थे आपके उनको कवर करने के साथ साथ, क्योंकि ज्यादा समय हमें रिवीजन पर देना है। मैंने आपको बताया ना अगले 10-12 दिन तक आपको रिवीजन की ओर ज्यादा लेके जाऊंगा। और देखिएगा जिसका मैं प्रभाव भी देख पा रहा हूं कि बहुत सारे बच्चे देखिएगा, एक मैसेज मेरा उन विद्यार्थियों से देखिए जो हमारे रेगुलर स्टूडेंट है, हो सकता है बहुत सारी समस्याओं के साथ आप लोग, लेकिन अर्ली मॉर्निंग तो मुझे नहीं लगता है कि इतने जल्दी कोई ऑफिस खुल जाता होगा, या जो बच्चा 10-15 मिनट किलोमीटर दूर अगर जाते होंगे जॉब के लिए तो उनकी तो समस्या हो सकती है कि वो क्लास नहीं देख पाते। लेकिन कभी भी एक चीज का याद रखेगा, बरसाती मेंढक की तरह बच्चा बाहर नहीं आना है। उस मतलब बरसाती मेंढक क्या कह रहा हूं मैं, एग्जाम्पल के तौर पर कह रहा हूं कि जैसे एग्जाम डेट आई, एग्जाम दिखा हमें, फिर हम पढ़ने आगे। वहां देखिएगा आज के इस कंपटीशन के दौर पर कहीं ना कहीं आप बहुत पीछे रह जाओगे लास्ट मोमेंट पर अगर आप लोग पढ़ने आते हो, ठीक है। इसे देखो कड़वा है लेकिन सच है, समझो मैं कड़वा यही कहूंगा कि अगर जो कड़वा है लेकिन सच है, जहां एक विद्यार्थी देखेगा पिछले छह महीने एक साल से रेगुलर एक एक चीज पर नजर गाड़े हुए हैं और आप कहते हो कि लास्ट मोमेंट पर मैं रिवीजन करूंगा उतने से हो जाएगा। अब अगर आप SSC JE का एग्जाम्पल ले लीजिएगा ना कि 157 अगर मुझे मार्क्स लाने हैं तो मुझे तो जीएसआर और आपका पढ़ना ही पड़ेगा। रीजनिंग भी तो मुझे ऐसा तो नहीं कि मैं एग्जाम हॉल में जाऊं प्रैक्टिस करने के लिए, ऐसे में हो जाएगा क्या? जब तक मैं देखो मुझे आता है, मैं कहता हूं कि आपको बहुत कुछ आता है, लेकिन जब तक पढ़ोगे नहीं, जब तक रिवीजन नहीं करोगे, लिखोगे नहीं, चार ऑप्शन में गलती, इसीलिए तो चार ऑप्शन दिए गए, नहीं तो आपको तीन ऑप्शन दे देता, दो दे देता, आपको बिना ऑप्शन का दे देता। समझो वो क्या बच्चे आपका एग्जाम हॉल का जो प्रेशर होता है उस प्रेशर को आप कितना हैंडल करते हो, आप अपने आप को कितना मजबूत बनाते हो, वो उस चीज के लिए वही तो सक्सेस है, ठीक है ना। तो इस चीज का ध्यान दीजिएगा। मेरा उन विद्यार्थियों से जो विद्यार्थी जब देखिए जब भी समय रहता है कम से कम हफ्ते में एक क्लास को ले लीजिएगा, जब रिवीजन होता है आपका वीकली उसमें आ जाइएगा। अब जैसे एग्जाम डेट आती है फिर हम परेशान होना शुरू हो जाते हैं और आपकी परेशानी हमें भी कहीं ना कहीं दिखती है और वो लास्ट मोमेंट पर बच्चा दिख जाती है। इस समय पे तो मुझे लगता है कि हमने जो इतनी मेहनत करी आप लोगों के लिए, आज समय पर आप तो आनंद से पेपर दे सकते थे, नहीं फिर हमें परेशान करना शुरू कर देते हैं। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। यहां देखिएगा भारतीय नौसैनिक जहाज ने जो जुलाई 2020 को किस राष्ट्र के, देखिए यहां पर क्या दिया गया, निमित्त बच्चा आपका कैरियर स्ट्राइक ग्रुप का जो आपका अभ्यास किया, तो ये बहुत बड़े लेवल पर आपका अभ्यास होता है। तो किसका होगा आपका, बिल्कुल अमेरिका के साथ, समझो अमेरिका के साथ ये अभ्यास हुआ, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे।
नेक्स्ट चलेंगे बच्चे हम लोग अगले सवाल पर। बिल्कुल यहाँ पर देखेगा जय कुमार बच्चे कहते हैं कि ये पता चलता है SSC JE के रिजल्ट में सर। बिल्कुल बिल्कुल रमेश, बिल्कुल जय बच्चों मैं आपकी बात पे सहमत हूँ, ठीक है ना। चलिए देखिएगा आगे, देखिए यहाँ पर क्या दिया गया कि किस एजेंसी के द्वारा जुलाई 2020 में दक्षिण कोरिया का पहला सैन्य उपग्रह यानी कौन सा आपका एनासिस, ठीक है ना, एनासिस बच्चे आपका सेकंड को लॉन्च किया गया। Which space agency launch South Korea first military satellite name क्या था आपका एनासिस बच्चे आपका सेकंड को जो जुलाई 2020 में लॉन्च किया गया था, ठीक है। अनासिस करके आपका आएगा तो ये लॉन्च किया गया था आपका बिल्कुल एलन मस्क वाली यानी कि अमेरिकन प्राइवेट एजेंसी कौन सी आपकी स्पेस एक्स की बात की जा रही है। किसकी बात की जा रही है आपका स्पेस एक्स की बात की जा रही है। बिल्कुल सही आंसर बनेगा आपका स्पेस एक्स, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा, अगर दक्षिण कोरिया की बात करूं मैं तो दक्षिण कोरिया की करेंसी क्या होगी आपकी वॉन यहाँ की करेंसी हो गई। कैपिटल क्या हो गया आपका सियोल यहाँ की कैपिटल हो गई। और 2018-19 में सियोल पीस प्राइज पाने वाले पहले भारतीय कौन है? भारतीय प्रधानमंत्री मोदी जी। समझो दक्षिण कोरिया का सबसे बड़ा सम्मान सियोल पीस प्राइज जो दिया गया था आपका किसे? प्रधानमंत्री मोदी जी को 2018-19 के अंदर, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट चलेंगे अगले सवाल पर। यहां पर देखिएगा ध्रुवास्त्र की बात की, ठीक है ना, ध्रुवास्त्र हो गया आपका, उसके साथ साथ आपको हेलेना, समझो ध्रुवास्त्र हो गया आपका और हेलेना करके आपका, ठीक है, हेलेना हो गया और रुद्रम करके हो गया आपका रुद्रम। ये सभी के सभी आपके परीक्षण किए गए अलग अलग समय पर अलग अलग जगहों पर। लेकिन अगर मैं बात करूंगा आपका ध्रुवस्त्र जो डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया था, भारत के स्वदेशी रूप से विकसित एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का परीक्षण कहां पर किया गया था, तो ये किया गया था हमारा कहां पर, ओडिशा के अंदर, ओडिशा के अंदर चांदीपुर में। समझो ओडिशा के अंदर चांदीपुर जो आपकी समझो फायर रेंज है वहां पर डीआरडीओ के द्वारा किया गया था ध्रुवास्त्र, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग बाद में देखोगे तो ध्रुवास्त्र और हेलेना आपका पोखरण के अंदर भी परीक्षण किया गया था एयरफोर्स और सेना के द्वारा। लेकिन यहाँ पर जो स्टार्टिंग आपका टेस्ट फायर किया गया था कहां पर, चांदीपुर ओडिशा के अंदर। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले, देखेगा आपका कुछ आपको ऑब्जेक्टिव के साथ साथ देख सॉरी आपका वन लाइनर के साथ साथ जो हमारा जुलाई मंथ समाप्त हो गया। जुलाई मंथ के क्वेश्चन हमारे समाप्त हो गए। कल हमारा जो मंथ रहेगा वो कौन सा रहेगा बच्चा आपका, अगस्त का रहेगा, ठीक है ना। अगस्त मंथ, अगस्त 2020 के सवाल हम लोग करने वाले हैं। जुलाई के जितने महत्वपूर्ण सवाल होने थे वो मैंने आप लोगों को करवा दिए। अब आपका कौन सा अगस्त का, ठीक है। देखिएगा यहां पर क्या दिया गया कि निम्नलिखित में से किसने मानवता के लिए, समझो मानवता के लिए यानी कौन सा गुलबेनकन आपका क्या जीता बच्चा, अवार्ड जीता, ठीक है ना।
गुलबेंकियन का प्राइज जो आपका जीता गया किसके लिए, मानवता के लिए 2020 में यह सम्मानित किया गया था। जहां पर इनके ट्वीट को देखते हुए पूरा टूल किट से लेकर सारी चीजें आप लोगों ने यहां पर सुनी होगी, हर वो नाम जो कभी हमने सुना नहीं। तो ग्रेटा थुनबर्ग बच्चे आपका भारतीय युवा बेरोजगारों के द्वारा इतने बड़े लेवल पर बात की गई, किसी ने नहीं सुना, इससे क्या फर्क पड़ता है, समझो। यहां पर ध्यान दीजिएगा, बहुत बड़े लेवल पर कभी कभार लगता है ना कि मुझे बहुत सारी चीजें बोलना होता है, लेकिन कुछ दायरों के अंदर रहकर नहीं बोल पाते हम लोग। चाहे आप हो हम हो बच्चा, हमारा भी कोई एक दायरा होता है बोलने का, इस वजह से उस दायरे के अंदर ही रहकर हम लोग बोल पाते हैं, क्योंकि हमें जो बचपन से अब तक जो संस्कार दिए गए उन संस्कारों के अंदर हमें ये बताया कि समझो एक मध्यम वर्गीय परिवार का जो बच्चा होता है या जो भी होता है बच्चा सदस्य होता है, उनका क्या होता है, लिमिटेशन होती है हर चीज के लिए। लिमिटेशन मतलब समझ लो, हमारे अंदर एक डर सा होता है हर चीज के लिए कि हम लोग कहीं अगर कुछ चीज के लिए ज्यादा कदम, एक कदम ज्यादा उठा दिया तो कहीं हमारी फैमिली को प्रॉब्लम ना हो, ये सारी चीजों के डर की वजह से। अभी जैसे हमने जो बेरोजगारी मूवमेंट था आपका बहुत बड़े लेवल पे चला था, अभिनंदन सर का नाम आपने सुना होगा, उन्होंने बहुत अच्छे लेवल पर और बहुत बड़े लेवल पर आज भी प्रयास चल रहा है और इस तरह के प्रयास चलते रहेंगे और चलने भी चाहिए, जिसका प्रभाव आप लोगों को कहीं ना कहीं दिख रहा है, जिसका परिणाम आपको कहीं ना कहीं सामने दिख रहा है, ठीक है ना। चलेगा, आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल पर। अगला सवाल देखिएगा, किस राज्य ने बच्चों को घर में, घर में बच्चा आपका क्या, स्कूल जैसा एनवायरनमेंट तैयार करने के लिए हमारा घर हमारा विद्यालय अभियान शुरू करा था। लॉकडाउन के दौरान कोविड 19 की वजह से जो लॉकडाउन लगा था पूरे देश के अंदर, उस समय पर अलग-अलग राज्यों ने पहले शुरू करी थी कि बच्चों को किस तरह से पढ़ाई कराई जाएगी, ठीक है ना। पढ़ाई तो जहां हुई होगी वहां तो हुई होगी, लेकिन आपको पता है कि फीस तो पूरी ली होगी। तो देखिएगा, हमारा घर हमारा विद्यालय नामक जो अभियान शुरू हुआ था तो ये कराया गया था किसके द्वारा, मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है ना, मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर कोरोना संकट के दौरान छात्रों को शैक्षणिकता बच्चा नियमितता बनाए रखने के लिए मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा क्या किया गया था, हमारा विद्यालय, ठीक है ना, हमारा घर हमारा विद्यालय करके ये आपकी योजना चलाई गई थी, कैंपेन चलाया गया था। नेक्स्ट बढ़ेंगे, ये क्या दिया गया आपका, केंद्रीय इस्पात मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा सतत जस्ती रेबार उत्पाद उत्पादन आपकी सुविधा का उद्घाटन किया गया 2020 में। तो अपने कौन से जगह पर किया गया ये ये किया गया था आपका कहां पर, पंजाब के अंदर, ठीक है, कहां पर हमारा, पंजाब के अंदर। उस समय भी बताया था मैंने आप लोगों को इसके बारे में, केंद्रीय इस्पात मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा पंजाब के मंडी गोविंदगढ़ में क्या किया गया आपका, सतत जस्ती रेबार उत्पादन की शुरुआत की गई, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है बच्चा आपका? कैप्टन अरविंदर सिंह। और राज्यपाल कौन थे यहाँ पर? बीपी सिंह आपका बदनौर। नेक्स्ट पढ़ेंगे अगले सवाल पर। सवाल देखिएगा आपका, सवाल क्या दिया गया भारत के, देखिएगा इस सवाल का आंसर कौन देगा। ये कब की बात की जा रही है आपकी? जुलाई 2000, सॉरी आपको समझो जुलाई अगस्त 2020 की बात की जा रही है। अगस्त 2020 के समय पर आपको पता है कि अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। समझो तब किसे किया गया था आपका? यहां पर आज के समय की अगर मैं बात करूंगा तो इनमें से कोई भी आपका आंसर नहीं आएगा। समझो क्यों, देखिएगा इमरान ख्वाजा आपका क्या बनाए गए थे, ये अस्थायी तौर पर थे। अब कौन है बच्चा आपका? ग्रेग वार्केल आपका वर्तमान समय पर जो स्थायी अध्यक्ष बन गए। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में देना कि एग्जामिनर आपको किस तरह का सवाल पूछता है। पेपर पहले से बना हो तो हो सकता है ये सवाल आ जाए, समझो। तो याद रखिएगा इमरान ख्वाजा का नाम कहां पर सुना आप लोगों ने? इमरान ख्वाजा आईसीसी के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में बने और उसके अगले दो तीन महीने बाद कौन बन गए? वर्तमान समय पर कौन है आपके? तो ग्रेग वार्केल आपको इनका नाम देखने को मिलेगा, जो न्यूजीलैंड को रिप्रेजेंट करते थे। अभी क्या है, आईसीसी के अध्यक्ष है। तो ग्रेग वार्केल आपके वर्तमान समय पर है, ठीक है ना, याद आ गया आप लोगों को। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, नेक्स्ट चलेंगे अगले सवाल। देखिएगा आईसीसी, आईसीसी के अंदर हम लोगों को इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसके वर्तमान समय पर देखिएगा सीईओ कौन है, तो सीईओ आपको पता है कि सीईओ कौन है आपके वर्तमान समय पर मनु साहनी है, जो भारत को रिप्रेजेंट करते हैं। आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 के बाद मनु साहनी इसके क्या बन गए थे, सीईओ बन गए थे, ठीक है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। हेडक्वार्टर कहां पर अपना, तो दुबई के अंदर। देखिएगा हेडक्वार्टर कहां पर अपना, दुबई के अंदर। और इसकी स्थापना कब हुई थी, 15 जून 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका मोटो क्या बच्चा आपका, क्रिकेट फॉर गुड। इसका मोटो क्या आपका, cricket for good, ICC cricket का, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, कौन सा भारतीय अंपायर 2020-21 के सत्र के लिए अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का अंपायरों के एलिट पैनल में शामिल होने वाले सबसे युवा बन गए, ठीक है। तो यहां पर मुझे तो याद है आपका, इन चार ऑप्शनों में मैं आंसर दूंगा नितिन मेनन का। आप क्या आंसर दोगे? देखिएगा विच इंडियन जो अंपायर आपका, तो जिन्हें क्या किया गया आपका समझो, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल एलिट आपका जो एलिट जो पैनल है उसमें चुने जाने वाले सबसे युवा भी है और भारतीय भी है। 2020-21 की बात की गई, ठीक है। तो कौन किसकी बात की जा रही है हमारी, बिल्कुल आपका सही आंसर आएगा नितिन मेनन का नाम आप लोगों ने सुना होगा, सी आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट बनेंगे अगले सवाल। देखिए नितिन मेनन का बच्चा आप लोगों ने, इन्हें आप लोगों ने अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैचों में भी देखा होगा और आईपीएल में भी कहीं ना कहीं आप लोगों ने देखा होगा इन्हें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे, अगला सवाल देखते हैं हम लोग। सवाल क्या दिया गया, 2020 के अंदर जो फुटबॉलर थे इनका नाम क्या था आपका? मारियो गोमेज, ठीक है ना। इन्होंने रिटायरमेंट की घोषणा करी। तो ये कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं? हो सकता है हमें पूछ लिया कि 2020 में मारियो गोमेज ने रिटायरमेंट की घोषणा करी, वो कौन से खेल से? तो हमने क्या कहा कि सर ये फुटबॉल से संबंधित है। हमें पूछ लिया गया कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, तो हम लोग क्या आंसर देंगे? बिल्कुल देखेगा कौन सी कंट्री को, जर्मनी को रिप्रेजेंट करते हैं। यहां पर राफेल नडाल का नाम आएगा, कौन से खेल से, कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं। समझो नोवाक जोकोविच का नाम आएगा, कौन से खेल से, कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं। नोवामी ओसाका का नाम आएगा, कौन से खेल से संबंधित है और कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं। जो भी बड़े नाम है उन्हें जरूर याद रखिएगा आप लोग। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। अच्छा, यहां पर जर्मनी की बात की गई, जर्मनी के अंदर जो हमें एग्जाम में पूछता है सबसे ज्यादा ब्लैक फॉरेस्ट के बारे में। ब्लैक फॉरेस्ट जो रेंज आपका, ब्लैक फॉरेस्ट माउंटेन रेंज बाहर विश्व के कहां पर है? तो जर्मनी के अंदर आपका। कहां पर बच्चा आपका? जर्मनी। कैपिटल हो गई आपकी बर्लिन और यूरो यहां की क्या हो गई आपकी करेंसी हो गई। जर्मनी आपको दिख रहा है ना, ये देखिएगा बच्चा आपका, बिल्कुल देखिए आप लोगों को यहां पर। और मैं आपको सबसे महत्वपूर्ण चीज यहां पर बताना चाहूंगा जिसकी अक्सर हम लोग बात करते हैं, यहां पर जितने भी मेरे विद्यार्थी है जिन्होंने अब तक आपका बिल्कुल क्लास को अच्छे से लिया है तो वो सभी विद्यार्थी मुझे बताएंगे। यहां मैं जो दिखा रहा हूं आपको, ये रहा आपका नॉर्थ सी उत्तरी सागर और ये रहा आपका कौन सा बाल्टिक सागर। अब इन दोनों के मध्य एक नहर है, उस नहर का नाम आप लोग बताओगे जो डेनमार्क को जर्मनी से अलग कर रहा है। आंसर बताएगा, दोनों मैंने बता दिया ना, नॉर्थ सी और बाल्टिक सी को जोड़ने वाली जो केनाल है उस केनाल का नाम बताएगा। जल्दी से कमेंट्स में देखिएगा कौन सा विद्यार्थी सबसे पहले आंसर देता है। देखते हैं यहां पर जो डेनमार्क को जर्मनी से अलग कर रहा है, बहुत बढ़िया कृष्णा बच्चे का यहां पर आंसर है कि सर कील नहर, बहुत बढ़िया कील नहर होगा आपका बिल्कुल। खुशबू बच्चा स्वेज कैनाल आपकी कहां पर है? अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, रेड सी और वो आपका मेडिटेरेनियन सी। यहां स्वेज मत दीजिएगा, स्वेज कैनाल मत दीजिएगा बच्चा आपका। मैंने क्या कहा आपको, नॉर्थ सी और बाल्टिक सी को आपस में जोड़ता है। इस केनाल का नाम क्या नाम बताया था आपको? इस केनाल का नाम है आपका कील नहर, नहीं बताया था आपको, कील केनाल, कील नहर। आगे समझ में, जो डेनमार्क को जर्मनी से अलग कर रहा है, इन दोनों को जोड़ रहा है। कल इवनिंग के क्लास में बताया था और हर दूसरे तीसरे दिन तो बताता हूं क्योंकि एग्जाम में आता है। इससे अलावा और क्या बताऊंगा मैं आपको, समझो एग्जाम में पूछता है। अच्छा सुनीता यादव बच्चे कहते हैं कि सर पहले मैंने आंसर दिया था, चलेगा ठीक बच्चा आपने दिया था, लेकिन मेरे पास पहले जो मैसेज आया ना तो ये।
अब अपनी ये हमारी जो टेक्नोलॉजी ने शायद थोड़ा पीछे है, <laughs> समझो। तो मेरे पास जो पहला मैसेज मैंने जो देखा वो किसी दूसरे विद्यार्थी का देखा था। चलेगा आगे देखिएगा, चार साल के कार्यकाल के लिए आइसलैंड के राष्ट्रपति के रूप में जो चुने गए आपके, उनका नाम क्या आपका, तो ये आपके क्या आएंगे बच्चे, ठीक है ना, यहां पर गुड आपका जॉनसन करके बात करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे हमें किसकी बात की गई यहां पर, आइसलैंड। आइसलैंड हमें नॉर्थ अटलांटिक ओशन के अंदर दिखता है। हमें पूछा गया कि 2019-20 में हमने आइसलैंड का नाम सुना, तो ये आइसलैंड कंट्री है कहां पर, नॉर्थ अटलांटिक सी के अंदर इसकी लोकेशन है। इसकी कैपिटल क्या होगी आपकी, रेक्जाविक। देखिएगा रेक्जाविक क्या हो गई, इसकी कैपिटल हो गई, किसकी, आइसलैंड की। दो सवाल तो यहां से रट दीजिएगा, आइसलैंड कौन से कॉन्टिनेंट में, नॉर्थ अटलांटिक ओशन के अंदर देखने को मिल रहा है, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। देखिएगा अगला सवाल आपसे पूछा गया कि यहां पर वर्तमान समय पर अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया जिनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया, समझो तो हम लोग अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की बात करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल, जिन्हें क्या कहते हैं आपका महान्यायवादी, समझ इन्हें क्या कहते हैं बच्चा आपका महान्यायवादी, यानी कि ये क्या होंगे आपके अटॉर्नी जनरल। समझो अटॉर्नी जनरल जो होते हैं, याद रखिए इनके संबंध में भारतीय कहां पर जाओगे आप लोग, आर्टिकल 76 में। कहां पर जाओगे, आर्टिकल 76 के तहत भारत के राष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा क्या किया जाता है, इन्हें अपॉइंट किया जाता है आपका, ठीक है ना, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। और इनका पद जो होता है वो प्रसाद प्रिय होता है, प्रयास प्रसाद प्रिय करके कहते हैं आपका, ठीक है ना। तो याद रखिएगा आपका, याद रखना आप लोगों को राष्ट्रपति, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे वर्तमान समय पे कौन है, तो आपने बताया सर के के वेणुगोपाल। कौन, के के वेणु वेणुगोपाल, वेणुगोपाल, ठीक है ना, के के वेणुगोपाल वर्तमान समय पर क्या है, अटॉर्नी जनरल आपके, यानी कि समझो एडवोकेट जनरल नहीं आएगा, एडवोकेट जनरल आपका राज्यों में होता है, वो राज्य में समझो महान्यायवादी। ये संसद की किसी भी कार्रवाई में भाग ले सकते हैं, संसद के किसी भी कार्रवाई में भाग ले सकते हैं, इन्हें वोट देने का अधिकार नहीं होता है। और ये भारत के फर्स्ट आपका लीगल ऑफिसर होते हैं, यानी कि प्रथम विधिक अधिकारी होते हैं। ये क्या होते हैं, प्रथम विधिक अधिकारी कहते हैं। प्रथम विधिक बच्चे क्या आएंगे आपके अधिकारी के तौर पर कौन होता है, तो याद रखना बिल्कुल समझो चलेगा, ठीक है ना। तो याद रखिएगा आपका, तो ये प्रथम विधिक अधिकारी के तौर पर भी थे आपके, ये भी याद रखिएगा। महान्यायवादी जो प्रथम विधिक अधिकारी के तौर पर इन्हें कहा जाता है, यानी भारत के प्रथम क्या होंगे, लीगल ऑफिसर, ठीक है, चलेगा। और इन्हें भारत के किसी भी न्यायालय में सुनवाई करने का अधिकार होता है, यह भी याद रखिएगा। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। तो वेणु के के वेणुगोपाल हो गया। तीन साल के लिए भारत सरकार के सॉलिसिटर जनरल, यहां पर एसजी की बात की जा रही है, ये एडिशनल जनरल नहीं आपका सॉलिसिटर जनरल आएगा आपका, ठीक है ना। तो सॉलिसिटर जनरल किसे चुना गया आपका, तुषार मेहता को चुना गया, ठीक है। और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल की अगर बात करेंगे तो आपका आता है, मुझे नाम बच्चे याद नहीं आ रहा अभी, ठीक है ना, एडिशनल सॉलिसिटर जनरल भी आया था आपका माधवी दीवान, माधवी दीवान को एडिशनल सॉलिसिटर जनरल के तौर पर चुना गया था, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, खेल मंत्री किरण रिजिजू बच्चा आपका, यानी स्पोर्ट्स पर्सन को याद रखिएगा जो भी प्रतिबंधित बच्चा दवाएं होती है उन्हें उनका प्रयोग ना करें, उन लोगों को बच्चा इसके लिए अवेयर करने के लिए एक आपका ऐप लॉन्च किया गया। जितने भी एथलीट होते हैं उन्हें कौन कौन से बच्चे किस तरह का प्रोटोकॉल का अपनाना होता है, कौन सी चीजों को उन्हें लेना है, कौन से नहीं लेना है, यानी कि आपका क्या उसके लिए आपका जारी किया गया नाडा ऐप जारी किया गया। नाडा का मतलब होगा नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी है नाडा, समझो, जो भारत में क्या करती है, स्पोर्ट्स के लिए एथलीट को अवेयर करती है कि आपको ये चीजें इतनी मात्रा से ज्यादा नहीं लेनी है। अगर ले समझो आपका, क्योंकि डोप टेस्ट होता है तो आप डोप टेस्ट में फेल हो सकते हो और आप पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। देखिएगा, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन आईओसी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आईओसी के नए अध्यक्ष के रूप में आपका या अगस्त 2000 अगस्त में बच्चा आपका, हाँ बिल्कुल अगस्त में आपका श्रीकांत माधव वैद करेगा, ठीक है ना। श्रीकांत बच्चा आपका माधव वैद जी ने आईओसी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। वर्तमान में भी यही आपका अगस्त, समझो आपका अगस्त और सितंबर में हम लोग पहुंच गए, अगस्त लास्ट में और सितंबर फर्स्ट वीक में हम लोग यहां पर है, ठीक है। देखिएगा आपका आईओसी के अध्यक्ष के रूप में, ठीक है। तो यह नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल देखिएगा, केंद्रीय फिल्म प्रमाण बोर्ड के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? वैसे आपके चेयरपर्सन तो प्रसून जोशी है शायद, जो वर्तमान समय पर आपका केंद्रीय फिल्म प्रमाण बोर्ड जिसे हम लोग सेंसर बोर्ड कहते हैं, तो जो आपके कार्यकारी अधिकारी चुने गए तो ये चुने गए आपका कौन सा, रविंद्र भाकर करके, समझो रविंद्र बच्चा आपका भाकर को क्या चुना गया आपका सीईओ के तौर पर चुना गया। सीबीएफसी, सीबीएफसी का मतलब है सेंटर बच्चा आपका, देखिएगा सीबीएफसी का मतलब ये आपका centre board of film certificate, censor board. Next बढ़ेंगे, देखिए आप लोगों को centre board of film certificate, इसकी स्थापना कब हुई थी आपकी? 15 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन में होती है। मुख्यालय कहां पर आपका? मुंबई महाराष्ट्र के अंदर। और इसके जो हेड है आपका चेयरपर्सन है वो कौन है अभी? प्रसून जोशी, अगर जहां तक मुझे याद है, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस की ओर। भारत में प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस के रूप में, नेशनल डॉक्टर्स डे के रूप में मनाया जाता है। तो किस दिन मनाया जाता है आपका? तो आपने बताया सर ये एक जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है आपका? एक जुलाई को मनाया जाता है। चलेगा, आप लोगों को कुछ सवाल जो इस बार देखिए एक चीज याद रखिएगा, किसी भी एग्जाम में जाओगे 2021 में नागरिकता, नागरिकता को पढ़ के जाइएगा, एग्जाम में पूछेगा, समझो जो शब्द है आपके, संशोधन को पढ़ के जाएगा, समझो आप लोग बच्चे किससे, किसान आंदोलनों को पढ़ के जाएगा, ये टॉपिक जरूर याद रखेगा। मैं तो संभवतः कोशिश करता हूं कि आपको सवाल, ठीक है, जो आपके 2021 में जहां से सवाल बनेंगे और आप फेस करोगे इसे, ठीक है, ये मेजर टॉपिक है, जेली मैं कह रहा हूं, आप अपने हिसाब से भी जरूर देखेगा। नागरिकता संशोधन और किसान आंदोलन हो गया आपके। यहां पर क्या आएगा बच्चा आपका? शिक्षा नीति, समझो कौन सी बच्चा आपका शिक्षा नीति की बात करेंगे, यहां से जरूर पढ़ के जाएगा। शिक्षा नीति से आपको सवाल आने वाले हैं। आपको जनगणना, समझो जनगणना से आपको सवाल देखने को मिलने वाले हैं। और वायरस, समझो यहां पर क्या हो गया बच्चा, विषाणु, ठीक है ना। बायो के अंदर ये वाला टॉपिक आपको जरूर देखने को मिलेगा, कौन सी डिजीज आपका वायरल डिजीज है, कौन सी डिजीज आपका बैक्टीरियल है, कौन सी फंगल डिजीज है, ठीक है। वायरस से रिलेटेड आपको ये कुछ मेजर टॉपिक है जो हमारे एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। आप लोगों को एनसीबी के बारे में पढ़ना है, आपको सीबीआई, समझो ये एजेंसी जो आप लोगों ने 2019-20 में काफी नाम सुना है, सीबीआई का नाम सुना आपने, एनसीबी का नाम सुना आपने, ठीक है ना। आप लोगों ने इलेक्शन कमीशन का नाम सुना आपने, ठीक है। ये सारी चीजें, ये कुछ चीजें ऐसी है ना जो मेजर आपको ये लास्ट मोमेंट पे पढ़ के जाना है, और एक बार जरूर, ज्यादा समय नहीं लगेगा, छोटी छोटी चीजें आपका नागरिकता कहां पे दी गई, क्या अधिकार है, कैसा है, ठीक है, संशोधन कहां पे दिया गया, ये चीजें। किसान आंदोलन, किसानों समझो आपका किसान मूवमेंट भारत में अलग अलग तरीके से, जैसे बारदोली मूवमेंट था आपका, समझो जो किसान आंदोलन बारदोली था, चंपारण था आपका, समझो आपका वाइकोम आपका मूवमेंट था, समझो मोपला था आपका, ये किसान मूवमेंट थे। जैसे मैं बात करूंगा आपका किसानों से जुड़े हुए मूवमेंट, जैसे आपका कौन सा बारदोली हो गया आपका, जो मुझे याद है। उसके बाद आप लोगों को जो बड़े मूवमेंट की बात करेंगे बारदोली के साथ साथ, बारदोली आपका मूवमेंट आपका कहां पर हुआ था, गुजरात के अंदर हुआ था। किसान मूवमेंट आपका जैसे चंपारण हो गया आपका।
चंपारण मूवमेंट हो गया आपका, वाइकॉम मूवमेंट हो गया आपका, समझो। उसके साथ साथ आप लोगों को जो, क्योंकि देखो यहां से सवाल बनेगा आपका, अलग अलग समय पर कौन सी कमेटी बनी थी, थोड़ा सा कोशिश करेगा बस आपको मिल जाएंगे। जहां आप लोग बहुत सारे नामों को सर्च कर लेते हो वहां हमारे लिए ये छोटी सी चीज होगी और जरूर पढ़िएगा इनके बारे में, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिएगा आपका सवाल जो हमारे थे यहाँ पर, तो ये सारी चीजें मैं आप लोगों को इसलिए कह रहा हूं कि आने वाले समय पर एग्जाम में देखने को मिलेगा और मैं भी हर संभव कोशिश करूंगा कि जिन टॉपिकों को मैं आज आपको बोल रहा हूं ना, तो कल के जब लेक्चर लूंगा तो वहां पर इनके बारे में सवाल रखूं। देखिए मैंने आपसे कहा ना कि कल या आपको इवनिंग में जो रात में क्लास होती है तो वहां पर इनसे जुड़े हुए सवाल आपको रखूं कि मोपला मूवमेंट था आपका, ये मोपला मूवमेंट क्या था बता सकता हूं मैं आप लोगों को कि मोपला मूवमेंट आपने सुना होगा, मोपला विद्रोह सुना था आप लोगों ने, सुना होगा मोपला विद्रोह या मोपला जो आपका क्या था आंदोलन। याद रखिएगा जब अंग्रेजों के द्वारा भारतीय किसानों पर क्या किया जाता, दबाव बनाया गया ब्रिटिश सरकार के द्वारा, किसको, इंडिगो की खेती के लिए, यानी किसकी, नील की खेती के लिए। तो याद रखिए आप लोगों को केरल का मालाबार तट याद है, केरल का मालाबार तट याद होगा। मालाबार तट पर एक मूवमेंट होता आपका कब, 1920-21 में, और जिसे मोपला जनजाति हमारे केरल में ही निवास करती है। मोपला विद्रोह किसानों से जुड़ा हुआ एक विद्रोह था जो आपका 1920-21 में होता है, और इसका जो नेता हुआ करता था उनका नाम क्या था आपका, अली मुलसियार करके आपका, ठीक है ना, अली मुलसियार करके आता आपका। ये इसके क्या थे, नेता हुआ करते, हेड हुआ करते। बस यही तो जानना मैं। बारदोली मूवमेंट आपका 1928 में गुजरात में हुआ था, उसके हेड कौन थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, वो आपको याद। बस इतनी चीजें तो याद रखनी, इससे ज्यादा क्या पूछेगा, इससे ज्यादा आपको किसी आप लोक सेवा के एग्जाम में चले जाएगा वो ना पूछने वाला आपसे, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आप लोगों को साथ में याद रखनी है। चलेगा, बहुत बढ़िया। तो ये सारी चीजें हमें पढ़ते हुए चलना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आज के लेक्चर को बच्चे मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूं और उन सभी विद्यार्थियों को मैं कहूंगा कि जिन्होंने पिछले 6-7 महीने साल भर से अगर क्लास नहीं ली है तो क्लास में रेगुलर आएगा, रिवीजन ज्यादा हो रहा है आपका, अब मैराथन की कामना मत करेगा आप लोगों को इतना ज्यादा। और उन सभी विद्यार्थियों से जो लास्ट मोमेंट पे परेशान हो रहे हैं, अच्छा अब अगर बात करूं मैं आपको कि पिछले एक साल के अंदर या एक डेढ़ साल के अंदर जब से आपके फॉर्म आए, हमने अपनी एंड से सब कुछ आपको प्रोवाइड करा रखा है, समझो ऐसा कुछ नहीं। फिर भी हम लोग कोशिश करते हैं कि आपको लास्ट मोमेंट पर, वैसे होता क्या है कि लास्ट के 10-12 दिन आप आराम से तसल्ली से खुद के नोट्स को रिवीजन करें, वो ज्यादा बेटर होता है। लेकिन हम फिर भी कोशिश करते हैं कि आपको ऑब्जेक्टिव कराएं, समझो अपने एंड से हम लोगों ने एग्जाम के अकॉर्डिंग लगभग सारी चीजें कंप्लीट करा रखी है आप लोगों को, चाहे वो टेक्निकल वाला पोर्शन हो, चाहे वो आपका रीजनिंग का हो, चाहे हिंदी का हो, चाहे आपका कंप्यूटर हो, चाहे जीएस वाला पोर्शन हो। बस लास्ट मोमेंट पर हम इतना कह सकते हैं कि आपको रिवीजन करा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बच्चा आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं।
फिर मिलेंगे हम लोग तीन बजे क्लास में, यानी कि वहां पर यूपीपीसीएल टीजी टू के लिए, यूपीपीसीएल जेई के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।